नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, बहुत ही बड़ी खबर है इंडियन एयरफोर्स के लिए और वो ये है कि Indian air force chief France पहुंच चुके हैं और वहां से उन्होंने छह राफेल फाइटर जेट जो इंडिया आने हैं उन्हें हरी झंडी दिखा दी है और अब ये इंडिया पहुंच जाएंगे। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स चीफ ने मैरिग्नेंस बोर्डोक्स एयरबेस जो कि France के अंदर है वहां से छह राफेल फाइटर जेट को हरी झंडी दिखा दी है और ये कभी भी इंडिया पहुंच जाएंगे। और आपको बता दें कि 20 अप्रैल को Indian air force chief Rakesh Singh Bhadauria France पहुंचे थे और वे 23 अप्रैल तक वहीं पर ही होंगे और अपने काउंटर पार्ट फिलिप लेविंग से बात करेंगे। और इससे पहले France के ही एयरफोर्स के चीफ इंडिया आए थे फरवरी मंथ के अंदर ही और France के अंदर हमारे एयर चीफ वहां के मिलिट्री लीडरशिप के साथ में डिस्कशन करेंगे और साथ ही वे ऑपरेशनल फैसिलिटीज और एयरबेस का भी दौरा करेंगे। और दोस्तों, हमारे दोनों देशों की एयरफोर्स के अंदर काफ़ी अच्छा इंटरेक्शन है। अभी अगर हम इंडियन एयरफोर्स और फ्रांस एयर और स्पेस फोर्स की बात करें, इनकी बायलेटरल एयर एक्सरसाइजेस के बारे में, तो गरुड़ा भी हुई थी, होप एक्सरसाइज भी हुई थी और अभी दोस्तों जनवरी मंथ के अंदर ही हमने डेजर्ट नाइट 21 भी कंप्लीट की है। और इसके अलावा अभी मार्च मंथ के अंदर भी इंडियन एयरफोर्स और France air and space force ने दोनों ने जो यूएई के द्वारा एक्स डेजर्ट फ्लैग किया गया था उसके अंदर भी हिस्सा लिया था और इसमें कई और भी फ्रेंडली कंट्रीज थी। और दोस्तों, इंडिया ने 36 राफेल फाइटर जेट की डील की है उनसठ हजार करोड़ के अंदर और ये 2016 के अंदर गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के जरिए फाइनल की गई थी। और इन छह राफेल फाइटर जेट के आने से हमारी गोल्डन एरो स्क्वाड्रन जो कि अंबाला के अंदर स्थित है उसके फाइटर जेट की संख्या पूरी हो जाएगी, यानी कि 18 फाइटर जेट पूरे हो जाएंगे और हमारे पास उसके अलावा भी एक्स्ट्रा फाइटर जेट हो जाएंगे और हो सकता है उन्हें हाशिमारा एयरबेस के ऊपर भेज दिया जाए जहां पर हमें दूसरी स्क्वाड्रन बनानी है। और इसके अलावा दोस्तों, इस बात पे भी चर्चा की जाती है कि इंडिया और राफेल फाइटर जेट खरीद सकता है। जैसे कि आप जानते हैं एमएमआरसीए के तहत हमें 100 से ज़्यादा फाइटर जेट खरीदने हैं, ये 107 भी हो सकते हैं, 114 भी, और इससे पहले हमें पिछली सरकार के दौरान 126 फाइटर जेट खरीदने थे। तो दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि France ने भी हमें काफ़ी ज़्यादा ऑफर किया है और राफेल फाइटर जेट उस एमएमआरसीए डील के अंदर एक कंटेंडर भी है। तो ऐसे में इसकी डील हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं और प्राइम मिनिस्टर का दौरा भी होना है अगले महीने France के अंदर और हो सकता है उसी की प्रेपरेशन के लिए हमारे एयरफोर्स चीफ भी वहां गए हुए हैं और हो सकता है दोस्तों कि प्राइम मिनिस्टर के जाने के बाद में इसकी घोषणा भी हो जाए, लेकिन अभी हम इसके ऊपर कुछ भी कंफर्म नहीं कह सकते। लेकिन बड़ी बात यह है कि छह राफेल फाइटर जेट इंडिया आने वाले हैं। धन्यवाद, जय हिंद।